नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Motorcraze में। आज हम बात करेंगे ऑल न्यू Kia seltos के बारे में। Seltos का जो सबसे वैल्यू फॉर मनी मॉडल आता है HTK+ मॉडल, उसे आप अभी देख रहे हैं। अभी 2021 में इसमें एक दो फीचर्स भी अभी ऐड किए गए हैं, जैसे कि आपको इसमें सनरूफ भी अभी आपको दी गई है HTK+ के अंदर। प्राइसिंग वगैरह भी अगर आप देखेंगे ना तो HTK+ की काफ़ी ज़्यादा सही प्राइसिंग है। पेट्रोल में अगर आप इसे देखेंगे तो eleven lakh seventy nine thousand rupees इसकी एक्स शोरूम प्राइस आपको पड़ती है। वही अगर आप इसे डीजल में देखेंगे ना तो twelve lakh ninety nine thousand rupees इसकी एक्स शोरूम प्राइसिंग आपको पड़ती है। ज़रूरतमंद के सभी फीचर्स आपको HTK+ के अंदर मिलते हैं, यानी कि काफ़ी ज़्यादा मतलब एक तरीके से वैल्यू फॉर मनी ये मॉडल है। की अगर आप इसके देखेंगे तो जैसे कि आपको इसमें मिलती है स्मार्ट की आपको इसमें मिलेगी लॉक और अनलॉक के बटन से, और आप इसे की से भी स्टार्ट कर सकते हो, ये फीचर भी इसमें दिया हुआ है। और नीचे बूट खोलने का भी आपको बटन मिलता है। ओवरऑल प्रीमियम डिज़ाइन में ये इसकी की आती है। बाकी लुक्स भी आप देख सकते हैं, लुक्स के मामले में तो काफ़ी ज़्यादा सही ये गाड़ी लगती है। रोड प्रेजेंस जो आपको मिलता है Kia seltos का वो काफ़ी ज़्यादा शानदार है। बोनेट के ऊपर नया लोगो यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इसकी ग्रिल अगर आप देखेंगे तो ये कुछ इसके ब्लैक और सिल्वर इंसर्ट्स में ग्रिल इसमें आती है। हेडलैम्प्स ये कुछ DRL से, और नीचे आपको इसमें प्रोजेक्टर में लाइट्स यहाँ पर दी गई है। वही नीचे आएंगे तो फॉग लैम्प्स भी आपको इसमें प्रोजेक्टर में ही मिलते हैं, जो एक प्रीमियम लगते हैं काफ़ी ज़्यादा। बाकी ऊपर की तरफ ये कुछ वाइपर्स आप देख पा रहे हैं, बोनेट के ऊपर भी देख सकते हैं, कट्स एंड क्रीजेस है। ओवर बी एम्स आपको इसमें इलेक्ट्रॉनिकली फोल्डेबल मिलती है, आप इन्हें इलेक्ट्रॉनिकली फोल्ड भी कर सकते हो। और HTK+ के अंदर आपको अलॉय व्हील्स जो मिलते हैं वो मेटेलिक सिल्वर फिनिश के अंदर मिलते हैं, हाइपर मेटेलिक अलॉय व्हील इन्हें कहा जाता है। बाकी साइड से भी एक आप लुक देख लीजिए, आपको ऑल फोर डिस्क ब्रेक्स मिलते हैं Kia seltos के अंदर। बाकी ये कुछ फ्रंट प्रोफाइल आप देख रहे हैं, पेट्रोल और डीजल दोनों का ही ऑप्शन में आती है ये। सिक्स स्पीड IMT भी आपको इसमें मिलेगा। बाकी सेफ्टी की अगर हम बात करें तो ABS with EBD, central locking, power door lock, speed sensing door lock, emergency stop signal और टोटल आपको दो एयरबैग्स मिलती है HTK+ के अंदर। ऊपर ये कुछ सिल्वर रूफ रेल्स आपको इसमें दी गई है, जो एक स्पोर्टी लगती है काफ़ी ज़्यादा। हाई माउंट स्टॉप लाइट है, शार्क फिन आता है ऊपर की तरफ, और वाइपर्स भी आपको इसमें मिलते हैं। HTK+ से ही वाइपर आना शुरू होते हैं। नई ब्रांडिंग आप देख सकते हैं किया की। टेल लैम्प्स का डिज़ाइन जो है कुछ ऐसा आपको इसमें मिलता है। पीछे ये कुछ इसका रियर डिफ्यूज़र आप देख सकते हैं, जो मतलब स्पोर्टी लगता है काफ़ी। ग्राउंड क्लियरेंस जो आपको मिलता है 190 मिलीमीटर्स का मिलता है। रिवर्स कैमरा आप यहाँ पर देख सकते हैं। बूट अभी इसका ओपन करके देखते हैं, 433 लीटर्स का बूट स्पेस आपको मिलते हैं Kia seltos के अंदर, जो मतलब सही है, काफ़ी स्पेस आपको मिलती है बूट के अंदर भी। यहाँ पर ये लाइट्स आप देख सकते हैं, और स्पेयर व्हील वगैरह आपको नीचे की तरफ मिलेगा, स्पेयर टायर। अभी इसे क्लोज करते हैं। साइड प्रोफाइल आप एक देख लीजिए, साइड से भी काफ़ी ज़्यादा बल्कि एरिया लगती है। पीछे के व्हील्स में भी आपको डिस्क ब्रेक्स मिलते हैं अगर आप डीजल वेरिएंट लेते हो तो।
आइए अभी पीछे का पैसेंजर साइड डोर अभी खोल कर देखते हैं। बॉडी कलर में आपको डोर हैंडल्स यहाँ पर दिए गए हैं और ब्लैक फिनिश में पूरा आपको डोर का डिज़ाइन यहाँ पर देखने मिलता है। सन ब्लाइंड्स भी आपको मिलती है पीछे के पैसेंजर्स के लिए। ये कुछ इसके सिल्वर डोर हैंडल्स है, पावर विंडोज के कंट्रोल है और नीचे स्पीकर्स के प्लेसमेंट है। ग्लास होल्डर्स के लिए आपको जगह मिलती है यहाँ पर थोड़ी बहुत। बाकी पीछे का ये कुछ सीट्स का डिज़ाइन है, फैब्रिक में इसमें सीट्स आती है और दो आपको इसमें फिक्स्ड हेडरेस्ट मिलेंगे। सीट्स को भी आप चाहे तो फोल्ड कर सकते हो। ये कुछ एसी के वेंट्स है पीछे के पैसेंजर्स के लिए। और आइए भी अंदर बैठकर देखते हैं। स्पेस के मामले में भी काफ़ी ज़्यादा सही है Kia seltos. अंदर की तरफ से कुछ ऐसा व्यू है पूरा फ्रंट डैशबोर्ड का आपको दिखता है। सनरूफ भी आपको मिलती है अगर आप इसका सिक्स स्पीड आईएमटी ट्रांसमिशन लेते हो तो HTK+ में। पीछे पार्सल ट्रे आपको मिलेगा और पीछे के पैसेंजर्स के लिए दो ऐसे वेंट्स है। तो यहाँ पर आपको चार्जिंग पोर्ट मिलता है और थोड़ी बहुत स्पेस भी है मोबाइल वगैरह रखने के लिए। स्पेस के मामले में कोई भी दिक्कत आपको यहाँ पर नहीं होने वाली है Kia seltos के अंदर। आइए भी क्लोज करते हैं डोर को और ड्राइवर साइड डोर इसका खोल कर देखते हैं। कीलेस एंट्री आपको मिलेगी ड्राइवर साइड डोर के ऊपर। काफ़ी मतलब सही है ये model HTK+ model. अगर आप वैल्यू फॉर मनी हिसाब से अगर देखेंगे तो ऑलमोस्ट काफ़ी मतलब जो ज़रूरतमंद फीचर है वो सभी आपको मिलते हैं। यहाँ पर आपको सिल्वर इंसर्ट्स में मिलेंगे डोर हैंडल्स। आप यहाँ से मिरर को फोल्ड भी कर सकते हो। चारों पावर विंडोज़ के कंट्रोल है और ये कुछ स्पीकर्स वगैरह की प्लेसमेंट आप नीचे देख सकते हैं। आपको वन टच अप डाउन इसमें विंडो मिलती है ड्राइवर के लिए एंटी पिंच सेंसर्स के साथ में। बाकी सीट्स ये कुछ है इसकी। सीट्स के आप हाइट भी एडजस्ट कर सकते हैं, रिक्लाइन कर सकते हैं। नीचे ये कुछ स्टार्ट स्टॉप का बटन है। ब्राइटनेस को आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो, कम या ज़्यादा ब्राइटनेस कर सकते हो। और अभी अंदर बैठकर स्टार्ट करके देखते हैं Kia seltos को। स्टार्ट स्टॉप का जो बटन है इस तरफ आप देख सकते हैं। स्टार्ट करने पर कुछ ऐसा पूरा आपको लेआउट यहाँ पर देखने मिलेगा सेंटर कंसोल का और स्पीडोमीटर का। प्रीमियम लगती है काफ़ी, मतलब बिल्ड क्वालिटी भी मतलब सही आपको मिलती है एक तरीके से। फिट एंड फिनिश के मामले में काफ़ी ज़्यादा सही है Seltos. ये जो वाइट फिनिश आप देख पा रहे हैं ये पूरी पियानो ब्लैक है, लेकिन ये प्रोटेक्शन अभी लगाया हुआ है इसके ऊपर। हॉर्न कुछ ऐसी आती है, किया की ब्रांडिंग आप देख सकते हैं, लोगों के लोगो आप देख सकते हैं। music system के रिलेटेड सभी बटन से इस तरफ ये क्रूज कंट्रोल के रिलेटेड सभी आपको कंट्रोल्स मिलते हैं। वही अगर आप इसमें अंदर की तरफ देखेंगे तो स्पीडोमीटर कुछ ऐसा आता है। एमआईडी जो आता है उसे आप इन बटन्स के ज़रिए कंट्रोल कर सकते हो। एमआईडी के अंदर आपको ये door, lights, conversation, service manual के बारे में सभी आपको ये जानकारी देगा।
और ये कुछ digital speed, average, fuel consumption के बारे में आपको सभी जानकारी यहाँ पर देखने मिलेगी। music system अगर आप इसका देखेंगे ना तो एच टी के प्लस के अंदर आपको एट इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम यहाँ पर दिया हुआ है, जो मतलब प्रीमियम लगता है काफ़ी। आर्केमीज का आपको इसमें साउंड सिस्टम दिया हुआ है, चार स्पीकर्स आते हैं, चार ट्विटर्स इसमें आते हैं। एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले भी ये सपोर्ट करता है। आपको इसमें अभी एंड्रॉयड ऑटो जो मिलता है वो वायरलेस वाला मिलता है, एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले, ब्लूटूथ भी ये सपोर्ट करता है। साउंड्स के रिलेटेड सभी सेटिंग्स आपको इसमें यहाँ पर जो है देखने मिलती है। ये कुछ सभी इसके सेटिंग्स वगैरह आप देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। डिस्प्ले के रिलेटेड आपको सभी सेटिंग्स मिलती है। ब्लू लाइट वगैरह आप यहाँ से मतलब ब्राइटनेस वगैरह को कंट्रोल कर सकते हो। काफ़ी सारे सेटिंग्स आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। एट इंच का ये टच स्क्रीन है। वही अगर आप इसका टॉप मॉडल देखेंगे तो उसमें बोस का सिस्टम आता है। हेज़ार लैम्प्स के बटन से नीचे आपको इसमें मैनुअल एसी मिलती है। वही अगर आप अंदर की तरफ देखेंगे तो थोड़ी बहुत स्पेस आपको मिलती है मोबाइल वगैरह रखने के लिए। ट्वेल्व का चार्जिंग पोर्ट है और यूएसबी चार्जिंग का भी पोर्ट आपको मिलेगा। ये कुछ इसमें आपको फीचर्स मिलते हैं। सिक्स स्पीड ये अभी आप मैनुअल ट्रांसमिशन देख रहे हैं। सिक्स स्पीड आईएमटी भी आपको मिलता है और ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन मिलता है एच टी के प्लस में। ग्लोबॉक्स में थोड़ी बहुत स्पेस आपको यहाँ पर मिलती है। वही अगर आप ऊपर की तरफ देखेंगे तो सनग्लास होल्डर है, लाइट्स के रिलेटेड सभी आपको कंट्रोल्स यहाँ पर मिलते हैं। पैसेंजर साइड वैनिटी है जिसके अंदर आपको मिरर भी यहाँ पर देखने मिलता है। ऊपर सनरूफ नहीं आएगी इस मॉडल के अंदर, मतलब अगर आप इसका सिक्स स्पीड आईएमटी लेंगे तो उसमें आपको सनरूफ मिलती है। सही है ये मॉडल काफ़ी ज़्यादा, H T K plus model, sunroof भी आपको इसमें मिलती है। काफ़ी ज़्यादा फीचर लोडेड है और प्राइसिंग भी काफ़ी मतलब सही है इसकी। प्राइसिंग तो मैंने आपको बता ही दी थी कि अगर आप इसमें पेट्रोल में देखेंगे तो eleven lakh seventy nine thousand ex showroom price है पेट्रोल में। वही अगर आप डीजल में देखेंगे तो twelve lakh ninety nine thousand rupees इसकी एक्स शोरूम प्राइसिंग है। तो प्राइसिंग भी एक तरीके से सही है एच टी के प्लस की, वैल्यू फॉर मनी हिसाब से अगर देखें देखेंगे आप तो। बाकी दोस्तों वीडियो आपको कैसे लगी आप हमें नीचे कमेंट्स में बता सकते हैं। वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक और शेयर भी आप कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक Instagram के ऊपर फॉलो नहीं किया तो Instagram के ऊपर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। अगर आपका कोई भी डाउट है गाड़ी से रिलेटेड आप वहाँ पे ज़रूर मुझे पूछ भी सकते हैं Instagram के ऊपर, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर भी मिल जाएगा। बाकी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर सकते हैं। Thank you.